हमें सेवारा पहुंचने में और कितना समय लगेगा इस तेजी से तो एक महिना लगेगा पहुंचने में हमें पहुंचना ही होगा जल्दी हमें जल्दी पहुंचना है यह तो आग की तरह लग रहा है शर्त लगा लो इनसानों का ही काम होगा यह हो सकता है पर इतनी बड़ी हाग लगी है कि सिंबा हमको जल्दी घर जाकर सबको इसके बारे में बताना होगा सही बोल रहे हो चलो आग आग सभी लोग सबाच अन पर मिलो यह गंभीर सबस्या है यंदी तरो चलो चले हाँ सभी लोग कर पेल सबाच अन पर मिले दोस्तों जैसा कि आप सब देख सकते हैं वहाँ भेंकर आग लगी हुई है हमारे बहुत सारे दोस्तों आप फसे हुए हैं हमें उन्हें बचाना है पर समभलकर आग पैल रही है मुझे यकीन यह आग इंसानों ने लगाई है हमें इसे रोकना ही होगा लहातियों को बुरा कर लाता हूं मदद के लिए नए नए का उसे लेकर आ रहा है तो हमें आग जल्दी से जल्दी वो हम कैसे कर सकते हैं बताओ हमें एक खाली जगह कोई भी ऐसी चीज जिससे आग पहले उससे हटाना होगा इस जंगल से समझ गए मैं समझ रहा हूं सिंबा बक्षाट सब को आग के बारे में बता दो ठीक है बखो लोग जो रहे जल्दी करो वो लोग हमें सवाना जाने का रस्ता पता देंगे वो देखो बक्षाट ये तो बढ़ते ही जा रही है अब हम क्या करें हवासे वो और पहल रही है अगर हम अगस्तिया के योजिना से चले तो हम फस भी सकते है प्रों की यहां कुछ नहीं कर सकतले में जाकर आरवर से बात करता हूं उसको पता होया इसको रोकने का तरेका तैक है तुम जाकर बात करूँ। सबको बताता हूँ क्या हो रहा है यहां इसके पीछे चलो हाँ क्या यही सब हैं हाँ तुम सब जा सकते हैं ओमान इंतजार कर रहा है यह सफर कद्म हुआ मेरे वच्चो तुम सब उमान के साथ महफूस रहोगे आगा अगा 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 जंगल में आग लग गई है वुझे पता है यह खतरनाक है पर हमें आग को रोकरे के लिए कोई तरीका ढूंबना हो गड़ा जल्दी से जल्दी पर आरबर वहां बहुत सारे पेड़ हैं काटने पड़ जाएंगे वह तो वैसे भी चलने वाले हैं अभी तो में सिर्फ आग रोकनी हैं कि इस तरह कि करो मोटू बागते रहें अब भागो अब सिम्बा ओ सिम्बा मुझे एक तरीका मिल गया है हमको यह सारी आग दल्दल से बुझानी होगी दल्दल से पर्वता बहुत दूर है मुझे पता है और मुझे यही करने के लिए बोला है किस ने बोला तुम्हें ऐसा आरबर अगर ऐसी बात है तो हममें तुम्हीं बात माननी होगी आरबर साच बोलता है तुम्हें जल्दी करनी होगी अभी काफे काम बांगी है डलль की तराव Nej हो आग दल्दल की तरफ बढ तुम लोग आग दलदल की तरफ पर रही है कि रुको अपनी ताकत बरबाद मत करो आग दलदल की तरफ जा रही है हम सब को भी वहां जाना चाहिए चलो वोस्तो चलते हैं और वस्त नहीं पता चला यह सब उसने हवा की दिशा पता कर ली होगी मैं ऊपर जाकर आग को देखता हूँ ठीक है अच्छी खबर नहीं है पतलू क्या हो रहा है वहां यह तो बहुत बुरा है अब मैं आ रहाओ नीचे तो तुमने क्या देखा आग क्या हुआ वह वोड़ती जा रही है पहाड की तरफ पहाड मतलब वह नहीं बुझा पाएंगे वह लोग इसे दलदल के पास ही रोक लेंगे और पहाड सूखी घास से भरा हुआ है पर उस वक्त सब लोग दलदल के पास आग से लड़ रहे होंगे आग पहाडों को भी जला देगी चलो जल्दी करो तुम किसका इंतजार कर रहे हों यहीं मौका है बाहुदरी दिखाने का पाचलो अखर आचलो जाँन बचाकर भागो सागो कि अब आग को रोक नहीं होगा मैं और मदद लाने की कोशिश करता हूँ और मैं देखता हूँ इसे कैसे रोक सकते हैं बचाओ मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ यह पत्ता मुझे कीच रहा है मोटू बचाओ मुझे रुको हमने पत्ती खो दी अब क्या करेंगे हम इस पार अच्छे से पकड़ के रखना मोटू आग इस तरफ आ रही है पर पत्ती तो आग की तरफ जा रही है कि मैं समझ गया है है तुम लोग अभी ऐसे नहीं जा सकते है चल्दी चलो मैं सब को इस और लेके आता हूं चलो मोटू पताओ हमें क्या करना है तो क्या योजना है घास जमा करो हम आग के साथ आग से लड़ेंगे हम लोग घास का एक बड़ा सा गोला बनाएंगे ठीक है ठीक है सिंबा जैसा कह रहा है वैसा ही करो सब साम उस यगा को भी भर तो बहुत अच्छे सिंबा बक्षोट क्या तुम्हें वो दिख रहे है बगीरा नहीं बहुत धुआ है कुछ दिख नहीं रहा है और मुझे बहुत डर लग रहा है देखो कां आ रहा है हो सकता है उसने देखा हो कां तुमने सिंबा को देखा है मैंने मैंने कां क्या तुमने मुझे सुना ओ बगीरा सिंबार बक्षोट दोनों पहार पर है लगता है बहुत धुआ इसके अंदर चलागे अब ही बुलाना होगा सब बच्चे हाँ इसने देखा है चलो इसे जला दो यह योजना बस काम कर जाए काम बन गया अब है कि मा क्या बाथ है सिंबा आपको निकाल दुखाया तो बहात हो शेयरी आपको निकाल दुखाया आप वह सब सही सलामत तो होंगे ना उसने कहा कि उसने उन्हें पहाड पर देखा था क्या कहा पहाड पर वह तो चारो तलब सूखी घास होती है बगीरा बस उन्हें को कुछ नहीं हो पहाड अच्छी तरकीब कर दोनों तुमने ही मुझे तरकीब बताई हमने हाँ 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 शुक्र है तुम सब ठीक हो यह सब सिंबगी योजनाती मैं बहुत खुश हूँ हाँ बताओ तुमने यह सब कैसे किया हमने एक आग का गोला बनाया आग से लड़ने के लिए आग हम तुमने बहुत अच्छा काम किया और बहुत जल्दे भी अपने पिता की तरह तुमने जो भी किया उससे हम सब की जान बची अब थोड़ा साफ है अब क्यों रोट तुम कि मुझे पता है कि तुम क्या सोच रही हो अपना सिंबा बड़ा हो रहा है ना चमीली हां और वो अपने पिता के जैसा दिखने लगा है और उनके जैसे काम भी हां उसने सब को बचा लिया कैसे हो दोस्तों तुम सब को सुरक्षित देखकर अच्छा लगा तुम्हारा भी शुक्रिया अगस्तिया आपके सिखाई बाते हमारे काम आई मुझे भी बताओ तो हमने आग की लड़ाई आग से ही की सच्वे तुम्हें मैंने जो बताया था तुमने याद रखा तुमने मैं कुछ बोल सकता हूं अगस्तिया तुम हाँ बोलो ठीक है एक तो मैं और पत्लों आग के लप्टों से भाग रहे थे और हमारे पास बचने के लिए सिर्फ एक बड़ा सा पत्ता था और जब हवा के एक जोकी ने हमें आग में गिरा ही दिया था तभी सिंबा को यह तर्क हाँ तो तुम कहना चाहते हो कि तुमने इन सब के जान बचाई तुम भी तो सचे हीरो हो उपर जाकर दबाव बनाती है और यह दबाओ जब ऊपर उठकर ठडडी हवा से तकराता है उसे की वज़े से हमारे पत्ती हवा में उपर उड़ गई थी और जब सिंबा ने पत्ती को उड़ते हुए देखा तो उसने एक और आग लगाने की सोची और वह पहली आग से टक्रा कर वही पर बुझ गई और हमें लगा कि सिंबा को स्कूल पसंद नहीं नहीं पर खेलना जादा पसंद है चलो अगस्तिया की किताबे कुछ काम की तो निकले है और खास तोर पर वो किताब जो अगस्तिया की हो अगस्तिया काओ, अगस्तिया काओ, काओ, देखो, सब लोग जा रहे हैं, अगस्तिया, देखो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि यह आग इंसाड उन्हें लगाई होगी, वो हमारे जंगलों को जलाकर वहाँ खेती कर रहे हैं, पर उन्हें इन सबसे क्या मिलेगा अगस्तिया, वो खेती करके पैसे कबाना चाहते हैं, जो वो बोते हैं, उससे पैसे कमाते हैं, पर वो ऐसा करके हमारे जंगलों को खत्प करना चाहते हैं, पर जब हमें पता है यह गलत है, तो यह क्यों हो रहा है, ना कि वो सिर्फ अमीर बनना चाहते हैं, मुझे सबच नहीं आया, अमीर बनने में गलत क्या है, क्या तु वो उपर धुआ देख रहे ह यह वातावरन के ऐसी पर्थ है जो ओजोन गैस की होती है जो काफी उपर होती है वह तो बहुत दूर है जिस्ञाव वहां से क्या फाइदा होता है अगर ओजोन परत नहीं होती तो सूरज की घातक किर्णे हमारी धर्ती को नश्च कर चुकी होती इसका मतलब है ओजोन किर्णों को रोकती है भालू के लिए एक तरीके से हाँ वो सूरज की खताना किर्णों को रोक देती है ओ, फिर तो ये बहुत जरूरी है जीवन के लिए हाँ, पर लगता है कि इंसान इस बात को भूल गए उनको आग और धुए से होने वाले नुकसान पता है ये बातावन को प्रदूशित करती है हानिकारक गैसे छोड़ती है इंसानों को सब कुछ पता है पर फिर भी वो भूल करते ही जा रहे हैं सिर्फ पाड़े के लिए करते है हम उन्हें ऐसे हमारी दुनिया खतम करने नहीं दे सकते नहीं हम यह नहीं होने देंगे सिंबा हमें धर्ति को बचाना ही होगा हमको फिर से पेड़ लगाने होंगे धर्ति को फिर से हरा बरा करना होगा हमको जंगल को बचाना होगा बस यही एक तरीका है दुनिया को तबाही से रोकने का चलो काम पर लग जाते हैं हमार पार ज्यादा वक नहीं है चलो यहीं सही मौसम है पेड़ को उगाने का और हम सब जले पेड़ों को हटा देंगी और हम नए बीज ढूंड कर लाएंगे तबाकी कहां है मुझे भूक लगी है तुम इतनी देर बाद आए यह क्या जला हुआ खरगोश लाए बेवकूफ कहीं के अगल लग दें कि मझे से कुछ भी नहीं मुझा मुझे सिर्थ यहीं जला हुआ खरगोश मिला है आज इस खालीजिए तुमने कभी किसी राज्या को जला हुआ खरगोश खाते दिखा कोई बात रहे हैं तुम कह रहे थे कि आग खतरनाक थी इसका मतलब सिम्मा भी उस आग में जलका खत्म हो गया होगा पर तुम्हें अपने अधिजाम खुद करना था और और कुछ नहीं था क्या मतलब है यहां खाने को कुछ नहीं बचे नहीं तो हमें भी उनके पीछे जाना चाहिए अगर यहां कोई शिकार नहीं बचेगा तो हम भूके बर जाएंगे मैं तैसे बर रहा हूँ हम भी जो यहां कर्भी आप अजर अब deliberate नहीं कि अधर कर खुम्हें हुआ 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 हुआ。 प्टे इसके उडल। हुआ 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 मुआ हुआ हुआ हुआने आज हमारे दोस्तों की होश्यारी से पूरा जंगल तबाह होने से बच गया और वो सब जंगल को नुकसान पहुचाने वालों से लड़ाई जारी रखेंगे ऐसी ही और मज़िदार कहानिया जानने के लिए देखते रहिए हमारा नेक्स्ट एपिसोड